तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं आपके लिए एक स्विंग ट्रेडिंग ऐसा स्टॉक मैं आपके लिए ती, तीन स्टॉक ऐसा लेकर के आया हूँ जो इसमें आप स्विंग ट्रेडिंग करके चल सकते हैं या फिर लॉन्ग टर्म के लिए भी ये स्टॉक बहुत ही हो सकते हैं आपके लिए। करंट में आप कुछ पैसे इन्वेस्ट करके शॉर्ट टर्म में अच्छा पैसा बना सकते हैं इन स्टॉक में, क्योंकि ये स्टॉक ये स्टॉक लगातार हाई और हाई रेंज में ट्रेड करती हुई दिख मिलेगी आपको। अभी चल रहा है ये स्टॉक हाई और हाई रेंज में, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। तो ये इस स्टॉक को आप यहाँ कहीं बाय करके, तो ये स्टॉक लगातार हाई और हाई रेंज में ट्रेड करता हुआ चल रहा है। ये स्टॉक अभी देखो मार्केट ओपन होने के बाद भी काफ़ी अच्छा, मैं ग्यारह एक सौ ग्यारह रुपये से इसे टारगेट कर रहा था, लेकिन इसने बारह रुपये का हाई लगा चुका है। अभी ये स्टॉक देखो लगातार इस रेंज में ट्रेड करता हुआ जा रहा है इसको, ये स्टॉक हाई और हाई रेंज में। <clears throat> तो आपको क्या करना है, जब भी ये इस रेंज में आए, इस रेंज में आए तो आपको यहाँ बाय करना है और इस रेंज में आते ही सेल करना है। फिर जब ये स्टॉक यहाँ मिले आपको तो फिर बाय करना है, ठीक है। तो ऐसे तीन स्टॉक मैं बता रहा हूँ, आप ऐसे करके स्विंग ट्रेडिंग बहुत अच्छे से कर सकते हो। तो फर्स्ट स्टॉक है टाटा स्टील। टाटा स्टील में आप ऐसे करके चल सकते हैं। तो चलो मैं दिखलाता हूँ इनके लेवल आपको कहाँ बाई करना है और कहाँ सेल करके चलना है। तो ये देखिए, ये देख सकते हैं आप लोग। तो पहला सपोर्ट लिए लेकर के ऊपर जा रहा है ये स्टॉक टाटा स्टील, एक सौ आठ रुपये का सपोर्ट लिया और भाग रहा है। ये इसका फर्स्ट टारगेट रहेगा आपका ये रेंज एक सौ इक्कीस रुपये बारह से एक सौ इक्कीस और एक सौ चौबीस तक जाएगा। और <clears throat> जैसे इसने ये अपना हाई ब्रेकआउट करते ही क्या होता है इस स्टॉक में, फिर ये अपना हाई, इस हाई को जब ब्रेकआउट करेगा तो फिर समझ लो ये आपको एक सौ उनतीस तीस के लेवल को दिखलाएगा। फिर वहाँ से ये रेजिस्टेंस लेने के लिए फिर वो यहाँ तक आ सकता है, 130 जाने तक, फिर वो यहाँ इस लेवल तक आएगा। तो आपको एक सौ बारह तेरह वाले रुपए पे वहाँ बाई करके और दोबारा एक सौ तीस, एक सौ चालीस के रेंज में, यानी इस लेवल पे 140 वाले रेंज पे सेकंड टारगेट आपका रहेगा। तो ऐसे करके बहुत अच्छे से आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो। अगर करेक्शन आता भी है स्टॉक के अंदर तो आप इसका स्टॉप लॉस लगा सकते हो 115। अगर यहाँ बाई की हो आज के डेट में तो आप 115 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो।
ठीक है, एक सौ बारह तेरह का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो आपका ये प्रॉफिट मतलब अगर वो यहाँ से यहाँ जाने के बाद रेजिस्टेंस लेकर के नीचे गिरता भी है तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट में रहोगे और आपका पैसा सेफ रहेगा। या ये स्टॉप लॉस रहेगा। यहाँ से यहाँ तक गया एंट्री की, यहाँ आपने कुछ प्रॉफिट बुकिंग की और बाकी स्टॉक छोड़ दिए, तो नीचे के लेवल में अगर नीचे की तरफ करेक्शन दिखलाता भी है तो आप प्रॉफिट में रहोगे। यहाँ स्टॉप लॉस रहेगा तो आपको स्टॉप लॉस हिट करते ही आपका पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा और ये नीचे आएगा। तो नीचे के लेवल में ये अस्सी और अट्ठासी रुपये के रेंज, बानवे रुपये के रेंज भी दिखला सकता है। ये स्टॉक यहाँ तक का रेंज दिखला सकता है। तो हमारा सेकंड स्टॉक कौन सा है? तो दोस्तों सेम तरह का पैटर्न इस स्टॉक में बन रहा है। ये स्टॉक भी लगातार हाई और हाई रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखेगा। तो <clears throat> पहला टारगेट देखो कितने बार इसने इस स्टॉक ने कहाँ कहाँ टच किया। देखो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, पाँच बार इस स्टॉक ने टच किया है इस ट्रेड लाइन को, और आगे भी ये सपोर्ट लेगा यहाँ पे और आपको अच्छा ये दिखला सकता है। जब ये स्टॉक यहाँ से करेक्शन दिखलाए, अभी करंट प्राइस में जो, जो चल रहा है यहाँ एक सौ पचपन, तो डेफिनेटली ये एक सौ पैंतालीस और एक सौ पचास रुपये का रेंज दिखला सकता है इस बार। तो आप इस लेवल में बाई करके चल सकते हो। ठीक है, इस लेवल में बाई करके चल सकते हो। एक सौ पच, एक सौ पचास वाले रेंज में जब आ, जैसे आता है ये स्टॉक तो आप एक सौ पचास की हाई करके एक सौ उनचास पचास, एक सौ अड़तालीस और एक सौ छियालीस, एक सौ पचास, एक सौ छः, एक सौ छियालीस और एक सौ पचास के रेंज में बाई करके चल सकते हैं। और फिर आपका टारगेट क्या रहेगा, ये इसका हाई 155 के ऊपर इस बार ब्रेकआउट करेगा तो ये आपका 160 का रेंज रहेगा। जैसे ही ये यहाँ से सपोर्ट लेने आता है इस रेंज में एक सौ सैंतालीस के रेंज में, फिर उसके बाद ये ब्रेकआउट करेगा अपने हाई को और 160 इसका रेंज रहेगा। तो इस लेवल पे आपको क्या करना है, टारगेट सेट करना है और इस लेवल पे आपको अपनी आ, होल्डिंग मतलब यहाँ सेल कर देना है, आपका ये टारगेट रहेगा। और अगर आप प्रॉफिट छोड़ देते हो तो आपका एसएल यहाँ लग जाएगा एक सौ सैंतालीस और पचास के बीच में। अगर इससे मान लेते हैं करेक्शन होता है, बहुत ज़्यादा भागने के बाद करेक्शन होता है, लेकिन इतना जल्दी करेक्शन नहीं होगा, करेक्शन होता है तो आप हमेशा प्रॉफिटेबल में रहोगे और <clears throat> स्टॉप लॉस लगाने के बाद आप हमेशा प्रॉफिटेबल में ही निकलोगे यहाँ से आपके अकाउंट में। तो इस स्टॉक में आप वेट करो एक सौ सैंतालीस के लेवल को, इस रेंज में जब आए तब आप इस स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं।
तो ये इस इस स्टॉक का टारगेट है एक सौ अस्सी रुपये का। और आप ऐसे करके एक पैटर्न में चल रहा है ये ये स्टॉक तो ओ ओ एन जी सी है इस स्टॉक का नाम और सेकेंड स्टॉक ये है, थर्ड स्टॉक हमें कैसे करके चलना चाहिए। तो हमारा थर्ड स्टॉक है मदर्स एंड मदरसन और ये स्टॉक में भी डेली टाइम फ्रेम में आप इस स्टॉक में या फोर्टी फाइव आवर्स के टाइम फ्रेम में आप इस, इन स्टॉक को पिकअप कर सकते हो, ठीक है। और ये स्टॉक भी कुछ हाई और हाई रेंज में बनाते हुए ऊपर की तरफ़ भागता हुआ जा रही है स्टॉक। तो आपको क्या करना है, इस सपोर्ट वाले ट्रेड लाइन के पास आपको बाई करना है और यहाँ पे जो इसका रेजिस्टेंस बनाते हुए जा रहा है, यानी यहाँ तो आपको यहाँ पे सेल करना है। फिर आपको इस लेवल पे पकड़ लेना है, यानी अब ये स्टॉक यहाँ भागते हुए आएगा नीचे की तरफ़ एक चौहत्तर रुपये के रेंज में। तो चौहत्तर रुपये के रेंज में मिले तो डेफिनेटली बाय करके चलो, या फिर हो सकता है ये स्टॉक इस लेवल में मिले आपको तिहत्तर रुपये के रेंज में, तिहत्तर रुपये के रेंज में मिले, हाँ तिहत्तर रुपये के रेंज में मिल सकता है ये स्टॉक आने वाले टाइम में। तो तिहत्तर रुपये के लेवल के लिए आप वेट कर सकते हो और ये हो सकता है इस तिहत्तर रुपये के रेंज में मिले, वहाँ से गिरते हुए तिहत्तर रुपये के रेंज तक आएगा। तो इस दौरान आप बाई करके चल सकते हैं। तिहत्तर रुपये के रेंज में बाई करेंगे तो ये अपने हाई को ब्रेक करेगा, यानी इस लेवल को ब्रेक करेगा इक्यासी और आपको टारगेट देगा पचासी, ठीक है। तिहत्तर के रुपये के रेंज से पचासी रुपये का टारगेट देगा और आपका पहला एस एल यहाँ रहेगा, ठीक है। पहला अगर तिहत्तर रुपये के रेंज में जब बाई करोगे तो ये हो जाएगा, ये आपका एस एल रहेगा। इसके नीचे जाएगा तो आपको स्टॉप लॉस लेकर के नीचे बाहर निकल जाना है, करेक्शन अगर दिखलाता है तब। अगर यहाँ से रिवर्सल जाता है, हाई बनाता है, तब आप इस एस एल को घसका करके ये एस एल कर देंगे चौहत्तर तिहत्तर रुपये। और जब यहाँ से दोबारा रिटर्न लेकर के आएगा नीचे तो फिर ये यहाँ पे आएगा छिहत्तर, यानी जो इसका यहाँ सपोर्ट है उसके उस वो वहाँ पे रेजिस्टेंस लेगा उस लेवल पे और आपका निकल करके आएगा <clears throat> चौहत्तर पचहत्तर। तो आप इस स्टॉप लॉस को जब यहाँ से रिवर्सल आएगा नीचे की तरफ आएगा तो इस स्टॉप लॉस को यहाँ लगा दोगे और आप हमेशा प्रॉफिटेबल में जब भी इस यहाँ पर लगाओगे तो फिर ये इसका ब्रेकआउट देगा इसका हाई का, तो अस्सी नब्बे जाएगा और वहाँ से जब आएगा तो ऐसे करके आप स्टॉप लॉस घसकाते रहोगे और उससे क्या रहेगा, आप हमेशा प्रॉफिटेबल रहोगे। और <clears throat> स्टॉप लॉस की वजह से आप हमेशा प्रॉफिट में रहोगे। जब भी आपको करेक्शन दिखलाता है तो आपका आपका स्टॉप लॉस हिट होते ही आपके अकाउंट में आपके सारे पैसे आ जाएँगे। तो ऐसे करके ये प्लान करके आप स्विंग ट्रेडिंग करके चल सकते हो। दूसरा है ओ एन सी जी और तीसरा है मदरसन मदरसन ये स्टॉक का नाम है। स्टॉक का नाम, ये स्टॉक का नाम है Motherson. Tata steel, O N C G और थर्ड है मदरसन। तो इन स्टॉक में बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन रहा, आप इसका फ़ायदा उठा सकते हो और जाओ आप भी फ़ायदे का लाभ उठाओ और <clears throat> फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी अच्छे।